हलो माई डियर फ्रेंट्स वेलकम टू स्टड़ी आयक्यु रास्तान आप सभी साथ्यों का स्टड़ी आयक्यु रास्तान के इस प्लैटफॉर्म पर स्वागत है कैसे हैं आप लोग उमीद रखता हूं मस्त होंगे अच्छे होंगे बिंदास होंगे जोरदार होंगे और आप की शेशन की चर्चा को साथ यो प्रारम करेंगे तो आज का जो हमारा महत्तोपॉन मुदा रहने वाला है जैसा कि आपको विदित है डेली स्याम पांच बज़े में आपके लिए उपसित होता हूं और उसमें हम रास्तान के किसी न किसी महत्तोपॉन पहलू चाहे हो रास्त स्वामी दयानन सरस्वती को जोधपूर में जहर जो दिया गया था उसी संधर में आखिरकार स्वामी दयानन सरस्वती का शंबंद क्या था राजस्तान वे क्यों गए थे और रास्तान में उनको जहर क्यों दिया गया अर्थार रास्तान के ही जोधपूर रियासत में उनको सुधार अंदुलन पढ़ते हैं तब हम स्वामी दयानन सरस्वती के बारे में भी पढ़ते हैं अर्थात इनके द्वारा जो सामाजिक सुधार अंदुलन के कारी केगे उनके बारे में डिटेल से जानकारी प्राप्त करते हैं लेकिन जो आज का हमारा मुद्दा रहने वाला ह जैसा मैंने आपको बताया कि स्वामी दयानन सरस्वती अपने रास्तान वाले क्शितर में भी गए थे और मारवार र्यासत याफिर मैं यूं कहे दूँ वर्तमान जोत्पुर वाले क्शितर में जो राठोर राजवंस का सासन था इसी राठो डाजवन्स के सासन के दोरान जस्वन सिंग सेकिन जो यहां के सासक थे उनके काल में इनको जोदपुर में ही जहर दे दिया गया था वह जहर क्यों दिया गया उसके पिछे कारण क्या था किसके द्वारा दिया गया था क्यों दिया गया था यही सब चर्चाएं आज हम करने वाले हैं आप अपने सभी मित्रों को एक बार जोड़ लीजिएगा शेयर कर दीजिएगा सुरुआत इसकी की जाएं आपनों राष्टान के तहट मैंने आपको यह बता है कि राष्टान के इतियाँ से मुकलाई एवं संस्कृती जो आती है साथी साथ जो और अन्य महत्वपुन मुद्य आते हैं जो हमरे एक्जाम के दिस्ट्री कौन से महत्वपुन होते हैं उन्हीं के उपर हम रोज चर्चा साथ्यों करते हैं इसी के तहट आज हम बात थोड़ी सी बेसिक जानकारी मैं आपको प्रारम में स्वामी द्यानन सरस्वती के बारे में भी देना चाहता हूँ ताकि आप लोगों को ये आइडिया लगे कि स्वामी दयानन सरस्वती कौन थे और वे अपने मारवाड अर्था जोदपुर वाले क्षितर में क्यों आये थे क्या उनको बुलाया गया था किस कारिये के लिए वे गये थे ये सारी चर्चाएं आज हम इस सेशन में करने वाले ह तो प्रारम की बात अगर मैं आपको बताओं स्वामी दयानन सरस्वती वही है जिनके द्वारा 10 अप्रेल 1875 इश्वी की बात आती है 10 अप्रेल 1875 इश्वी को स्वामी दयानन सरस्वती के द्वारा आर्ये समाज की सापना की गए थी या आप सभी साथ्यों को विदित भी ह अगर जानकारी नहीं है तो मैं बता रहा हूं 10 अप्रेल 1875 इश्वी को इन्होंने जो आरिये समाज की सापना की थी वहां मुंबई में इनके द्वारा सापना की गए थी इसके पीछे कहानी आती है क्योंकि आरिये समाज के माध्यम से आपको यह भी ग्यात होगा कि स्वामी स्वामी द्यानन सरस्वती के द्वारा हिंदू सुधार अंदुलन चलाया गया था और इसमें एके स्वर वादी अर्थात एक ही स्वर की उपासना के उपर बल देने का कारिये स्वामी द्यानन सरस्वती के द्वारा किया गया साथी साथ जो वेद आते हैं वेदों की लोग सत्ता में विश्वास के अधार पर मुल्य और प्रताओं को बढ़ावा देनाए के लिए इनके द्वारा इस ब्रह्मर समाज की स्तापना 1875 10 अप्रेल में मुंबई में इनके द्वारा कर दी जाती है अब जो आपके स्वामी दैरन सरस्वती हैं इनके मूल नाम की बात अगर की जाए कई बार आपके ग्रेड फेस्ट के एक्जाम में ये पूछा जा चुका है या फिर और जो अपने रास्तान के एक्जाम होते हैं उसमें भी पूछ लिया जाता है इनका मूल नाम जो था यह मूल संकर था और बेसिकली ये गुजरात वाला जो क्षित्र आता ह या मैं यूँ कह दूँ काठियावार गुजरात वाला क्षित्र जो आता है यहां पर 1824-1824 हिश्वे में स्वामी दयानन सरस्वती का जनम हुआ था मैंने ये कहा इनका बच्पन का नाम जो था या फिर इनका मूल नाम जो था ये क्या नाम था मूल संकर या कुछ जगे हमे मूला संकर भी देखने को मिलता है इनका देहान तो जो हुआ 17-1823 हिश्वे में कहां पर होता है अजमेर राजस्तान में होता है लेकिन अब आपके मन में एक ख्याल आ रहा होगा आपके मन में विचार आ रहा होगा सर आपने जो थमनेल बनाया है या फिर जो आज की सेशन म आजमेर वाले ख्यतर में किस प्रकार आय थे क्यों आय थे यहाँ भी जानकारी थोड़ी ही देर में मेरे द्वारा आपको प्रदान कर दी जायेगी अगर आरिये समाच की बात की जाए तो आरिये समाच जो है वहाँ एक इसवर को मांता है मैंने अभी अभी ये बताया था ا एक एस्वरवादी भारती हिंदू शुधार अंदुलन था जिसके तहत भारती हिंदू को एक ही इस्वर की उपासना करने के उपर बल दिया गया था साथी साथ मुर्ती पुजा को एस्विकार करता है मुर्ती पुजा को एस्विकार अर्थात मुर्ती पुजा का विरोध जो है वहां आरे समाज के द्वारा किया गया या मैं यूं कह दूं स्वामी दयानन सरस्वती ने मुर्ती पुजा का विरोध कर किया था क्यों किया था उसके पीछे भी एक छोटी सी कहानी आती है जब भचपन में ये भगवान शिव के आराधना किया करते थे तब एक दिन शिवलिंग के पास रखे प्रशाद को एक चुहे ने खा लिया जिसकी वज़े से स्वामी दयानन सरस्वती ने अपने पिता से पूछा कि आज में जब मंदिर गया था तब वहाँ पर भगवान शिव के सिवलिंग के पास रखे प्रशाद को एक चुहा खा रहा था क्या वहाँ पर भगवान शिव मोजूद नहीं थे तब इनके पिता के द्वारा ये कहा गया भगवान शिव तो केलास परवत में विरास्ते हैं तभी से लेकर जो बाद में इनके बहन की म्रत्यू हो जाती है, बहन का देहान्त हो जाता है, इनके चाचा का देहान्त हो जाता है, पंद्रा वर्स के आवे में अपना घर परिवार छोड़ करके हिंदू सुधारवादी आंदुलन चलने के लिए निकल पड़ते हैं, ऐसी सारी बातें जब हम किसी दिन स्वामी दयानन सरस्वती के बारे में चर्चा कर रहूंगे, तब मैं आपको डिटेल से बताने वाला हू लेकिन इन्हें जोदपूर में जहर क्यों दिया गया, यह आज का हमारा मैन मुखे बिंदू है, यह मैन मुखे मतलब जो अपना टोपिक जो है, वो उसी के और मैं वापस आपको लेके चलता हूँ, क्योंकि थोड़ी बहुत जानकारी हमें, इनके स्वामी दयानन सरस्वती के बारे में भी होनी चाहिए, इसलिए बेसिक बाते में आपको पहले इनके बारे में बता रहाँ साथियों, अब देखेगा, आरिये समाज की सापना से पुर्व, दयानन सरस्वती के द्वारा वेदिक ज्यान के परचार हेतु वेदिक विद्याले, जिने हम गुरुकुल या वेदिक विद्याले इनके द्वारे सापित किया गया था, और जहां छात्र जो रहा करते थे, उनको मूर्थी पुझा करने की अनुमती नहीं थी, क्योंकि मैंने कहा, आरिये समाज के द्वारा एकेस्वरवादी और साथी साथ मूर्थी पुझा का विरोध इसके ताहत किया गया था इसी लिए इनके द्वारा जो वедिक ज्यान के परचार परसार हेतू जो आपके वेदिक विद्याले खोले गए हैं जिने हम गुरुकूल कह रहे हैं ये जो इनके द्वारा सापित किया गया 1869 इस्वे में सबसे पहले आपके फरुखाबाद में यहाँ पर जो स्टूडेंट रहा करते थे उनको मूर्ती पुजा के अनुमती नहीं हुआ करती थी अब वेदों में अगर हम चर्चा करें तो धार्मी कनुस्ठान जो आते हैं जैसे यग्य की बात अगर की जाए उनके बारे में डिटेल से जानकारी प्रदान की गई है औ और अगनी हुत्र हवन जो है वहाँ यहाँ पर रहने वाले चात्रों के द्वारा किया जाता था अब देखिए वारानसी प्रवास के दुरान जै किसंदाज जो यहाँ के प्रसासक थे कहां के वारानसी के यह इन से लेखन का अनुरोद करते हैं कि आप जो हैं जो सर्मा आते हैं इनके द्वारा लिपिबद किया गया और परवचनों का संकलन जो है यहां क्या कहलाया सत्यार प्रकास और वारानसी में ही सन अठारासु पिचेतर इसो में इसको क्या किया गया प्रकाशित किया गया बहुत बार आपको एक तरफ समाज सुधार जो आपके समाज सुधारक आते हैं दूसरी तरफ उनके द्वारा रचित कोई भी गरंथ आता है वहाँ दे दिया जाता है और यह आपसे प्रशन पूछ लिया जाता है तो आपको ध्यार में रखना है स्वामी दैनन सरस्वती के द्वारा सत्यार प्रकास जो है या फिर इनके जो परवचन आते हैं उनको यहाँ पर लिपिक भी में शर्मा की द्वारा संकलित करने का कारे किया गया और इसका प्रकाशन जो है यह 1875 इस्व में वारनची से ही कर दिया जाता है हम धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे इनके राश्तान कनेक्शन के बारे में जल्द ही साथियो जानकारी प्राप्त करने वाले है जैसे आगे बढ़ें तो अजमेर सहर की बात आती है राजमेर राज़तान में आता है यहाँ पर इनके द्वारा परोप कारणी सभा की सापना की जाती है और यह कब कीगी 1882 इस्वे में ताकि वेडी ग्रंथों को प्रकाशित किया जा सके और इनका प्रचार प्रसार किया जा सके मैंने कहा जो स्वामी द्यानन सरस्वती है इनहीं के द्वारा राज़तान के अजमेर सहर में 1882 इस्वे में आपके परोप कारणी सभा की सापना की गई थी वैसे आपको ध्यान में ये भी रखना है कि सबसे पहले परोप कारणी सभा की प्रथम सापना जो हुई थी वह हम मेरट में हुई थी अगस्ट 1880 में अगस्ट 1880 में तो इनके द्वारा परूपकार्णी सभा की सापना मेरट में की गई लेकिन अगर आप से राजस्तान के शंधर में पूछ ले कि राजस्तान में इन्होंने परूपकार्णी सभा की सापना सबसे पहले कहां पर की देन प्रचार प्रसार भी किया जा सके याद रख सकते हैं परूपकार्णी सभा क्यों स्तापित की गी थी वेदिक ग्रंथों का प्रकाशन और उनको प्रचार प्रसार करने के लिए सबसे पहले कहां पर 1880 में मेरट में इसकी स्तापना हुई थी जबकि राजस्तान की शंधर में आप से पूछेगा देन आप बताएंगे 1880 में अजमेर सहर में परूपकार्णी सभा की सापना की गए थी साथी साथ ग्यात रहे कि इसके संसोदन वा संपादन का कारी महरसीन रास्तान के उदेपुर के नव लखा महल जो मेवाड महना थे जिनका नाम आता है सजन सिंग आपको पता होगा 1857 का जो रिवोल्ट हुआ था 1857 की जो क्रांती हुई थी उस क्रांती के दोरान अपने राजस्तान में भी 6 कुल सेनिक चावनिया थी जिन में से नशिराबार, नीमच, देवली और एरिनपुरा इन स्थानों पर क्रांती हुई थी या विद्रो हुआ था अर्थात जो वर्त्मा नीमच वाला क्षित्र है ये इस क्रांती के समय मेवाड रियासत का इस्सा हुआ करता था और इस क्रांती के समय जो मेवाड के सासक थे उनका नाम क्या सजन सिंग ही था क्या जी हाँ वही सजन सिंग है इनके काल में ये नौलखा महल जो आता है जो उ प्रकास की भूमी का भी लिखने का कारिये महरसी द्यानन सरस्वती के द्वारा किया गया था और हलंकी द्यानन सरस्वती के द्वारा परोपकानी सभा की सापना की बात में आपको बताए दिये अब देखते हैं ये तो हमने बेसिक जानकारी प्राप्त की है जो महरसी द्यानन सरस्वती थे उनके बारे में कि किस प्रकार इन्होंने सामाजी को धार्मिक सुधार अंदुलन के लिए ब्रह्म समाज की सापना की है साथी साथ आगर हम बात करेंगे मेरे पैरल आडलो आपके यहाँ पर जो मैंने आपको ब्रह्म समाज नहीं आरे समाज की सापना की बाद हम कर रहे हैं आर ये समाज की सापना क्यों की थी वेदिक ज्यान और वेदिक प्रचार हे तू साथी साथ विद्याले भी इनके द्वारा खोले गे थे मैंने एक और इंपोर्टेंट बात आपको यहाँ पर इनके द्वारा ये बताई है कि मुर्ति पूजा को पैस्वीकार कर दिया गया साथी साथ एक इसवर को मानने के उपर बल इनके द्वारा दिया गया था इनका मूलना मूला संकर था जिनका जनम गुजरात के काठिया वड़ वाले क्षित्र में हुआ था अब देखेगा जोदपूर्द के जो सासक आते हैं जस्वन सिंग उनक के साथ इनका किस प्रकार रिलेशन रहा अर्थात इनको जोदपूर्द वाले क्षित्र में जहर क्यों दिया गया ये बड़ा इंट्रेस्टिंग पार्ट अब साथियों रहने वाला है ठीक है तो देखेगा जस्वन सिंग सेकिंड जो मारवार के सासक थे इनका रूलिंग पिरियड अगर हम देखते हैं तो फ्रोम 1873 तो 1895 अठारा सो तीहतर हिस्वी से अठारा सो पिचार में इस्वे तग जस्वन सिंग सेकिंड के द्वारा रूल किया गया था आपको एक तरफ में ये बता रहा हूं कि भारत में महरसी द्यानन सरस्वती जो है वह धार्मिक सु इसलाम धरम की बात करें जो पहले हिंदू धरम के वेक्ति थे जिनोंने कालांतर में कोई दूसरा धरम अपना लिया उनको वापस हिंदू धरम में कनवर्ट करने के लिए यहा सुधी अंदुलन भी इनके द्वारा चलाया जा रहा था इसी के कार्ड ना केवल इसलाम धरम बलकि इसाई धरम जो क्योंकि ततकाल समय में ब्रेटिस इंडियन गोर्मेंट का यहां पर रूल था इसलिए इसलिए इसाई मिसंडियों के द्वारा भी इनका विरुद किया जा रहा था लेकिन यह अपने परवचनों के माद्यम से वेदिक ज्यान को बाटने का कारी यहां आ कि गए थी वेदिक पुस्टकों के परचार परशार करने के लिए या फिर उन्हें प्रकाशित करने के लिए अब हम इसी समय तदकाल समय के दूरान मारवाड वाले क्षितर की बात करते हैं मारवाड का आपको पता ही होगा मारवाड अर्था जोदपुर वाला जो क्षितर आता है उस जोदपुर और उसके आसपास का जो वुबाग आता है जिसे हम मारवाड के ख्षितर के नाम से जानते हैं और यहाँ पर राठोर राजवन्स का सासन था और इन्ही में से एक सासक यहाँ पर हुए जिनका नाम है जस्वन सिंग सेकेंड जस्वन सिंग सेकेंड जैसे ही त्रोनिय राजगदी के उपर बैठते हैं इनके पिता के देहान के बाद इनके द्वारा जो अपने मिनिस्टरी या फिर जो अधिकारी वर्ग जो था उनको जब अपोइंट किया गया तो उच्छ पदों के उपर इनके द्वारा कई सारे मुसलमानों को अपोइंट किया गया था और इनहीं में से एक इनके वजीर या प्रधान दिवान जो आते हैं या मैं यूँ कहई दू कि इनके जो मुखे पद जो आता है प्रधान मंतरी का या दिवान का पद जो था ये फेजुल्ला खान को दिया गया था। था ये नन्ही जान के नाम से जिने आप जानते हैं या फिर मैं यूँ कह दू कि नन्ही भकतन जो आपके यहाँ पर फेजुला खांग के द्वारा लाई गई है जो दिवान था किसका जस्वन सिंग से किन का नन्ही भकतन को आपके कहां से लाया गया रामपूर के नवाव से और किनके दर्बार में लाया गया ये मारवार के सासक जस्वन सिंग से किनके दर्बार में लाया जाता है अब आपके मन में विचार आ रहा होगा आपके मन में एक कुशन आ रहा होगा कि भक्तन क्या होती है तो इसके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी मैं आप साथियों को प्रदान कर देना चाहता हूँ जैसे बात अगर की जाएगी भक्तने होती क्या थी कि इनको कहा जाता था भक्तन अगर हम बात करेंगे यहाँ पर भक्तन क्या है यह आपके मन में आया क्योंकि मैंने अभी अभी बताया कि नन्ही भक्तन जो थी जिसको रामपुर के नवाव से लाया गया था और जस्वन सिंग सेकेंड को दिया गया था तो भक्तन होता क्या है एक्च्वल में कौन सी इस्तरी को भक्तन कहा जाता है तो प्राचीन समय में क्या होता था भक्तने उन इस्तरियों की पुत्रियां होती थी जिने मिट्टी के गणेजी से ब्याहा कर साधूं को उनकी साधना में साहिता के लिए दे दिया जाता या बेच दिया जाता था और उनसे पैदा होती थी इसका मतलब क्या है इसका मतलब ये है कि मैंने कहा प्राचीन समय में जो आपके भगतन जो उन इस्तियों की पुत्रियां होती हैं जिनका विवाह पहले मिट्टी के आपके गोबर के गनेश जी के साथ में कर दिया जाए और बारने उनको साधू को दे दिया जाए ताकि वे इनकी साधना में क्या करें हेल्प कर सकें और जिस साधू को इन स्तियों को दिया जाता था वो साधू का इस स्तिय पर एजे पती के रूप में उनका अधिकार इनके उपर ह अब जब ये आपके यहां पर जो उनसे जो पुत्रियां जो पैदा हुआ करती थी उन्हें ही भख्तन कहा जाता था इसका मतलब ये नंनी भख्तन जो है इसको definite करने कि यह आपको आप सेक्ता नहीं होगी कि यह भख्तन होता क्या है मैंने बताए दिया है कि ऐसी स्त्रिया जो पहले आपके जिनके मिटी के गनेजी के साथ ब्याकर साधूं को उनको दे दिया जाए और उनसे जो पुत्रियां होती है वो भक्तने कहलाती है भक्तनों का विवा पुनसादूं से ही होता था मगर उनमें से कुछ वेश्यावर्ती करने लग जाती थी और नन्ही भी उन्ही में से एक थी ये वही नन्ही भक्तन है जो अब पहुंच चुकी है किसके कोट में जो मारवार सासक हैं जिनका नाम मैंने आपको बताया है जस्वन सिंग सेकेंड और जस्वन सिंग सेकेंड के कोट में आदरबार में कोन पहुंच गई है नन्ही भक्तन जिसे नन्ही जान के नाम से भी ज जाता है ये वही नन्नी जान है जो आगे भविसे में चल करके महरसी दयानन सरस्वती को जहर देगी क्यों देगी वही चर्चा हम अभी डिसकस कर रहे हैं तो आपके दिमाग में ये तो क्लियर हो गया कि जो मारवाड के सासक थे उनके एक दिवान थे जिनका नाम मैंने फेज सुरत भी थी ननी भवक्तन को ले के आए और महराज को भेंट कर दिया ये ननी भवक्तन भवटता क्या है ये वर्ड में आपको यहां पर डिफाइन किया है ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए कि भवक्तन एक्च्वल में हुआ कौन करते थी अब देखते है आगे नन्ही भगतन अब मारवार सासक जस्वन सिंग के दर्बार में आ चुकी है और वह इनके कोण में इनके दर्बार में बहुत अच्छा डांस करती है ये तत्कालिन एक image मैंने आपको दिखाने का प्रियास किया है ये नन्ही जान जो हुआ करती थी या नन्ही भक्तन जो है ये उसी का एक image है जिसे हम नन्ही जान के नाम से भी जानते हैं हना तो देखेगा नन्ही के रूप के जाल में महरजा ऐसे फशे की राजकाज पूरी तरह बुला बेटे चारो तरफ त्रही त्रही मच गई महरजा नन्ही से मिलने दूर्ग से उसकी घासमंडी इस्तित हवेली पर भी जाते थे जो की वेश्याओं का इलाका हुआ करता था जिसे देखकर सारे समंदी रानिया राव उम्राव महरजा से घणा करने लगे यहां तक की विरोध करने वाले महराज ने अपने छोटे भाई प्रताब सिंग को भी रजजे से निकाल दिया ऐसा क्या था इस नन्नी भक्तन में या नन्नी जान में मैंने कहा उस समय की एक खुबसूरत बला थी और भक्तन होता क्या है यह मैंने आपको बता ही दिया है महराजा की दरबार में ऐजे डानसर ही आई थी ऐजे नरतियांगना ही आई थी लेकिन इसके नरतियों रूप ने महराज का मन जित लिया जिसके कारण मेंने ये कहा है कि महराजा के उपर इतना प्रभाव हो गया कि वह महरजा स्वम जो थे वहा आपके जोद्पूर वाले क्षितर में जो एक जेगा आती जिसे घास मंडी हम कहते हैं और ये घास मंडी प्राचीन काल में बदनाम था अपने क्षितर के लिए फिर अपने कारिय के लिए क्योंकि यहाँ पर ततकालिन जो आपके गणिकाएं ह प्रभाव जमाना प्रारम कर दिया जो आपके तत्कालिन मारवार सासक आते हैं जस्वन सिंग सेकिन इनके उपर अब जब मिवार महना स्वेम इनके निवास ख्षित्र घासमंडी वाले ख्षित्रमें से मिलने जाते हैं या फिर मैं यूँ कह दूँ कि नन्ही जान जो है वहस्वन जोदपूर के इस महरांगर दुर्ग में प्रवेश्ट कर जाती है यह मारवार रियासत के इतियास में ऐसा पहला उसर था जब किसी गणिका के द्वारा महरांगर दुर्ग को लांगा गया था अर्थात महरांगर दुर्ग की सिमाओं को लांग करके उस दुर्ग में प्रवेश्ट पाया गया था यह मारवार के इतियास में पहली घटना आती है मारवार के सासक जस्वन सिंग सेकेंड के समय मैंने ये कहा कि जो ततकालीन आपके उमराव आते हैं सरदार आते हैं सातिसा जो समंदी आते है और मैं यूँ कहँदू कि जो महरानिया थी पत्रानिया थी उनके द्वारा भी मार्वाइड शासक जस्वन सिंग सेकेंड को समझाने का प्रियास किया गया कि महराज जो आप ये कारिये कर रहे हैं ये ठीक नहीं है लेकिन फिर भी नन्ही जान का प्रभाव मारवार सासक जस्वन सिंग सेकिन पर बहुत ज़्यादा था जिसके कारण अगर हम बात करें महरजा के द्वारा एक हवेली का निर्मान जो है वह भी नन्ही जान के लिए करवाया जाता है और यहावेली ततकालिन घासमंडी वाला जो उक्षित रहाता है यहाँ पर महरजा के द्वारा इस नन्ही जान के लिए करवाया गया था इस हवेली निर्मान के समय भी एक छोटी सी घटना घटित होती है लेकिन उसके बारे में फिर कभी हम चर्चा करेंगे इसके निर्मान के समय की बात अगर हम करें तो यहाँ महरजा जस्वान सिंग सेकिन के काल में नन्ही जान के लिए यह हवेली जो है यहाँ आपके पर बैट करके नन्ही जान आम जनता या फिर मैं यूँ कहिदू कि लोगबाग जो इनके संपर्क में हुआ करते थे उनसे मुलाकात किया करती थी और दूसरा इनका निजी निवास्तान हुआ करता था यह जोदपुर वाले क्षित्र की बात आती है साथी साथ आगर हम चर् में ऐसा पहला उसर आया महरजा जस्वन सिंग सेकिन के काल में कि नन्ही जान का प्रभाव महरजा के उपर इतना हो गया था कि वह सिधे महरांगर दुर्ग में जाया करती थी महरजा से मिलने ना केवल महरजा से मिलने जाती थी बलकि दरबार में भी वह महरजा के पास कटा लगा करके ऐसे बैठा करती थी जैसे कोई महारानी बैठी हो, बेसिकली ये गणी का थी, लेकिन महरजा के द्वारे इनसे प्रेम कर लिया गया, जब इस ननी जान का इतना प्रभाव मारवार की खितर में, जो मारवार के जो सासन चल रहा है जस्वन सिंग सेकिन का, इनके दर बार पर इतना प्रभाव ननी जान का अपने को देखने को मिलता है। भक्तन क्या होता है ये मैंने अभी अभी आपको बताई है। मैंने ये कहा जब भी ननी जान की पाल की अपाल की क्या होता है जो आपने देखा होगा प्राचीन समय में जो सेवक हुआ करते थे वहाँ डोली को अपने कंधे के उपर लेकर के चला करते थे। चलते थे क्या जी वहाँ पर उपसित हुआ करते थे मारवाड या फिर किसी भी रियास्त में ऐसा ये पहला ही अवसर अपने को देखने को मिला जब किसी गणिका की पालकी का स्वाग्यत करने के लिए मारजा स्वेम समान करने के लिए रेस्पेक्ट देने के लिए स्वयम वहाँ पर जाया करते थे और नन्नी भरे दर्बार में उनकी बगल में कटार लगाए महारानियों की तरह बैठती थी मैंने ये कहा था थोड़ी देर पहले कि नन्नी जान का महरजा के उपर इतना प्रभाव हो गया था कि वह महरजा के बगल में ही दर्बार में बैठने लगी थी अब जब ऐसा होने लग गया तो क्या नन्नी जान का दर्बार के उपर अपना प्रभाव है या नहीं है बिल्कुल आप कहेंगे जी साब बिल्कुल है नन्नी जान जैसे बोलेगी वैसे मारवार के सासक जस्वन सिंग करेंगे या नहीं करेंगे अगर यहाँ किसी भी वेक्ती को अपोइंट करना चाहेगी या फिर किसी भी वेक्ती को डिसपोइंट या हपद से हटा देना चाहेगी तो क्या मारवार सासक जस्वन सिंग सेकेंड द्वारा ऐसा किया जाएगा बिल्कुल किया जाएगा क्योंकि जस्वन सिंग सेकेंड के उपर तो प्रभाव आ चुका है किसका नन्नी जानका इसी के तहट मैंने यहाँ पर यह लिखा है उसकी बोहें के बल मातर से राव उम्राव घबराते थे और उसकी जी हुजूरी मेरे पैरे साथियों किया करते थे कहते हैं कि एक बार प्रताब सिंग जी अब देखीगा यह प्रताब सिंग जी कौन है मैंने कहा यह जस्वन सिंग के आपके छोटे भाई थे जिनका नाम आता है आपके प्रताब सिंग थोड़ी ही देर पहले मैंने आपको बताया मैंने क्या बताया थोड़ी ही देर पहले हमने ये चर्चा की कि जो आपके यहां पर दिवान थे जिनका नाम क्या था जिनका नाम था जी आपके यहां पर फेजूला खां एक बात को समझने का प्रियास कीजिए गासाथियों मैंने कहा जो आपके मारवार के दिवान है जिनका नाम है फेजूला खां और इन्ही फेजूला खां के द्वारा नन्ही जान एज गिफ्ट की गई थी मारवार के सासक को अब जब फेजूला खां यहाँ पर दिवान के पद पर हैं तो मारवार वाले समराजे में जो समराजे की इस्तिती थी वहर डावाडोल हो जाती है यहां की जनता के उपर किसी भी प्रकार का अध्यान मारवार सासक जस्वन सिंग सेकिन के द्वारा नहीं दिया जाता है तो पीछे से फेजूला खां जो है इसके द्वारा अपनी मनमानी की जाती है या फिर फेजूला खां और नन्ही जान के नेतरत्वा में ही मारवार का सासन चलाया जाने लगता है अब जब सब ये हुआ तो जो आपके मारवार क्षितर के सरदार थे उम्राव थे रानिया थी महरानिया थी पतरानिया थी उनके द्वारा बार बार महरजज अस्वन सिंग सेकिन को समझाने का प्रियास किया गया और इसी के तहट मारवार सामराजे के प्रसासन को पुनै नियंत्रन में लाने के लिए जो मारवार सासक के छोटे भाई थे जिनका नाम आता है परताब सिंग क्या नाम बता है मैंने परताब सिंग इनको वापस मारवार वाले अक्षितर में बुला लिया जाता है क्योंकि थोड़ी ही देर पहले मैंने कहा था कि वे नाराज होकर के मारवार का अक्षितर छोड़ कर चले गे लेकिन मारवार के राजे की जब इस्तिती ठीक नहीं थी अब सामराजे में जनता की भलाई का तोकार यहोने लग गया है लेकिन फिर भी महरजा जो है वह दूबे रहते हैं खोई रहते हैं किसमें ननी जान में कई बार समझाने का प्रियास किया गया लेकिन महरजा जस्वन सिंग बिलकुल मानने वाले ही नहीं थे जब इनको बार- तब वह रायका भाग पिलेस में जाकर के ननी जान के साथ मुलाकात करते थे लेकिन उन्होंने मुलाकात करना नहीं छोड़ा अब मैंने थोड़ी देर पहले आपको यह बताया कि स्वामी दयानन सरस्वती या फिर महरसी दयानन सरस्वती जो आते हैं वे अजमेर वाले परुपकारणी सभा की सापना कर चुके थे। मेवाड में थे, मेवाड अर्थात उदेपुर वाले क्षित्र में जब स्वामी दयानन सरस्वती आये थे, तब इनको यहाँ पर मारवाड वाले क्षित्र में प्रताप सिंग के द्वारा इन्वाइट किया गया। वे महरानगर दुर्ग में बेरोक टुक आने जाने लग गये थे। इसी क्रम में एक दिन की बात आती है, एक दिन, एक बार स्वामी जी, जब महरजा के दर्बार में जाते हैं, तो स्वामी जी क्या देखते हैं, जो द्रशे आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। यह स्वामी में आपको बताए, जब महरजा के दर्बार में पहुँचे, तब महरजा के द्वारा जो नन्ही जान आती है, इसको पालकी के अपने पालकी में, पालकी के कंधे, पालकी को कंधा इनके द्वारा यहाँ पर दिया जा रहा था, अर्थात इनकी पालकी को अपने कंधे के उपर उठाए हुए थे यहाँ पर दूसरा मत अपने को ये देखने को मिलता है ननी को अपनी बगल में बैठा रखा था और दूसरा मत मैंने आपको बताया कि यहाँ पर महरजा के द्वारा ननी जान की पालकी को अपने कंधे पर रखा हुआ था यहाँ जब स्वामी जी के द्वारा देखा गया मैर्शी दैरन सरस्वती के द्वारा जब देखा गया तब वे महरज़ जस्वन सिंग से बहुत ज़्यादा नाराज होगे और उनके उपर क्रोधित भी होगे क्यों होगे क्योंकि आप महराजा हैं और आपके द्वारा यहा कारिय जो किया जा रहा है अर्थात इस नन्नी जान की पालकी को कंधा दिया जा रहा है इनकी डोली को आप कंधे के उपर बैठाए हैं यहां सोभनी यह कारिय नहीं है और इसी से नाराज होकर के अत्यन्त कुपित हुए और महरजा को फटकार लगाए और बाद में उन्हें क्या लिखा पत्र लिखा और इस लेटर में इनके द्वारा नार की पसू से तुनना आपके मारवाड महरजा की की जाती है लेकिन यह पत्र जो स्वामी जी की द्वारा लिखा गया था मारवाड की सासक के लिखा गया था यह पत्र जो था यह किसके हाथ लग गया यह हाथ लग जाता है इस नन्ही जान के नन्नी जान ने जब ये पढ़ा तभी से इस नन्नी जान की आँखों में जो इस समय पालकी में आपको यहां पर बैठी भी दिखाई दे रही हैं जिनकी सुन्दर्ता और नर्ते से मोहित हो करके मारवार सासक जस्वन सिंग यहां पर इनके उपर लट्टू पट्टू हो गए थे अर्थात प्रशासन की सारी तमाम जिम्मेदारियों को भूल कर महराजा जो थे जस्वन सिंग यह नन्नी जान के साथ ही रहा करते थे अर्थात प्रशासन के उपर संपूर्ण नियंतरन यहां पर ननी जान के द्वारा जब इस्तापित कर लिया गया था यहां पत्र जब इस ननी जान को मिला तो क्या ननी जान की आँखों में अब किरकरी बनेंगे क्या स्वामी जी बिलकुल बनेंगे आपने महरजा को ये पत्र कैसे लिख दिया आप हमारे बीच में आने वाले होते ही कौन है वहाँ सडियंत रचने का प्रियास यहाँ पर अब कर बैठती है के कौन कर बैठती है यहाँ नन्नी जान जो थी जो नन्नी भगतन थी एक्चुल में अर्थात मैं यूँ कह दूँ कि यह बेसिकली गणी का थी लेकिन इसके प्रेम में खोगे थे मारवार सासक जस्वन सिंग सेकिन और इसी की डोली को जब यहाँ पर उठाएवे स्वामी जी ने देखा स्वामी जी देन पत्र लिखा यह पत्र आपके नन्नी जान के हाट में लग गया उसी दिन नन्नी जान ने बदला लेने की सोच ले थी कि मैं स्वामी जी से बदला जरूर लूँगी अर्थात स्वामी जी कौन होते हैं हमारे बीच में आने वाले इसी के ताहत महरजा जो अत्यंत लजीत हुए स्वामी जी के पास दूद भिजवाया गया जिसमें नन्ही जान के दौरा काच को पिशवा कर भिजवा दिया गया इसी के कार्ण स्वामी जी की तब्यद बिगड गई यहाँ इनका जोचपुर वाले क्षित में छोटा मोटा ओप्रेशन भी किया गया लेकिन फिर भी ये ठीक नहीं हुए जिसके कारण इन्हें कहां भेज दिया जाता है यहां से अजमेर भेज दिया जाता है और अजमेर में ही 30 अक्टूबर 1883 इस वीग में इनका ऐसामिक स्वरगवास हो जाता है लेकिन इस घटना के बावजूद भी मारवार महरजा जो थे वहां ननी जान से अलग नहीं होते हैं तो मैंने आपको समझाने का यहां पर यह प्रियास किया जो हमारा मैन मुख्य बिंदू आज की सेशन का था कि महरशी दयानन सरस्वती को मारवार वाले क्षित्र में या जोदपूर वाले क्षित्र में जहर क्यों दिया गया था उसक को देकर इस द्रश्य को देकर क्रोधित हो गए क्योंकि हमेंने थोड़ी ही देर पहले ये जाना है कि किस प्रकार मारवार सासक जस्वन सिंग सेकें ननी जान के उपर लट्टू हो गए थे और छात ननी जान के द्वारा इनके उपर अपना नियंतरन सापित कर लिया गया था और मारवार सासंग के उपर भी अपना नियंतरन सापित कर लिया गया था ये सारी बाते हमने जानी जिसी के कांड स्वामी जी के द्वारा महरजा को फटकार दिया गया यह बाद जब ननी जान को पता लगी तब ननी जान के द्वारा अपने अप्मान का बदला लेने के लिए क्रोध में दूद में पिसावा काच मिला दिया जाता है जो आपके मारवाड समराजे का जो रसोया था जिसका कई जगे नाम अपने को आपके गोन मिस्रा या कई जगे जगनात मिलता है उसको अपने पक्ष में लिया और यहाँ पर पीसावा काच जो है वहद दूद में मिला करके स्वामे जी को दे दिया गया जिसके कान इनका धेहन थो गया हलانकि स्वामी जी इतने उद्दार प्रवर्टी के थे इनके द्वारा इस नन्नी जान और जो इस रसोया जो था जिसकी साहिता से इनके पास दूद बिजवाया गया था उन दोनों को माफ इनके द्वारा कर दिया जाता है और साथी साथ अजमेर वाले क्षित्र की बात हम अगर करें क्योंकि मैंने कहा महरजा द्यानन आपके महरसी द्यानन सरस्वती जो है इनका स्वर्गवाश जो था या अजमेर वाले क्षित्र में हुआ था इसलिए अपने अजमेर वाले क्षत्र में जो अपना युनिस्टी चलता है उसका नाम भी नहीं के नाम पर रखा गया है महर्शी द्यानंद विश्व विद्याले और यहाँ आपके महर्शी द्यानंद विश्व विद्याले जो आता है महर्शी द्यानंद सरस्वती विश्व करवा देता हूँ एक्चुल में बात क्या थी सबसे पहले आज हमने डिसकस करने का कारी किया जो आपके महरसी द्यानन सरस्वती आते हैं उनके बारे में बेसिक बाते हैं जो आप से पूछी जा सकती है रासान किशंदर में वो याद संकर था और एक इस्वर को मानना और साथी साथ मुर्ती पूजा को एस्विकार इनके द्वारा किया गया मैंने आपको ये भी बताया कि वेदिक ज्यान के प्रचार हेतु वेदिक विद्याले इनके द्वारा खोले गए थे जो सबसे पहले फरुकाबाद में खोला गया यहाँ पर रहने वाले चात्रों को भी मुर्ती पूजा के अनुमती नहीं थी बलकि वहाँ आपके यहाँ पर वेदिक मंत्रों का उचान करते थे और अगनी होत्र होम हवन इनके द्वारा यहाँ पर आजित किये जाते थे मैंने आपको यह भी बताया कि सत्यार प्रकाश नाम से इनका जो आपके परवचन आते हैं इनको प्रकाशित किया गया था 1875 वाराणसी में दूसरी बात हमने किया अजमेर में इनके द्वारा परुपकार्णी सभाकी सापना 1882 इस्वे में की गई थी हलांकि से पहले ही मेरट में अगस 1880 में परुपकार्णी सभाकी सापना हो चुकी थी मैंने ये कहा इसका आपके उदेपुर वाले क्षितर में जो महना आते हैं सजन सिंग इनके काल में सत्यार प्रकास की भूमी का इनके द्वारा लिखी गए थी और मेवाड वाले क्षितर में ही आपके प्रताप सिंग जो थे वे स्वामी जी से मिले थे और वहीं से प्रेरित प्रताप सिंग हुए थे जिसके कान उनको माद में मारवाड में भी बुलाय गया मारवार में मैंने आपको ये बताया कि आपके जस्वन सिंग जो आते हैं जस्वन सिंग राजगदी के उपर बैठे तब इनके द्वारा कई मुसलमानों को बड़े पदों पर पॉइंट किया गया इनी में से एक दिवान थी जिनका नाम आता है फिजूला खान जिनके द्वा आकर सादूं से उनकी सादना में साहता के लिए दिया जाता है या फिर बेज दिया जाता था भक्तनों का विवाव पुने सादूं से ही होता था मगर उनमें से कुछ आपके गणिकाओं का कारिय करने लग जाती थी और उनमें से एक थी नन्नी जान नन्नी भक्तन जिसका प आपके दूर्ग से मिलने के लिए घासमंडी भी जाया करते थे और मैंने ये कहा इसी से इनके छोटे भाई प्रताप सिंग नाराज हो गये थे जो मारवार का क्षित्र छोड़ कर मिवार वाले क्षित्र में चले गये थे अर्थाच सासन के उपर पूरा नियंतरन जो था वो फेजूला कान और नन्नी जान का हो चुका था इसी नन्नी जान के लिए खवेली का नेमान यहां पर जोटपूर वाले क्षित्र में महरजा के द्वारा करवाया गया साथे साथ मैंना आपको यह बताया कि मारवार के इतियास में नन्नी ऐसी पहली गणिका थी या पहली वेश्या थी जिसके द्वारा महरांगर दूर की दहलिज को लांगा गया था अर्थात महरजा उनकी पालकी का आग्मन करने का कारे आग्वाई करने का कारे भी करते थे अर्थात मैं यूँ कह दूँ कि उनका स्वागत महरजा स्वेंके द्वारा किया जाता था और यह दर्बार में बगल में ही कटार लगाकर कि महरजा के पास बैटने लगी थी अर्थात एक भक्तन थी जिसका प्रभाव मारवार के प्रसासन पर हमें पूर्ण रूप से देखने को मिला लेकिन जब प्रसासन की स्तितिया नियंतरण से बाहर होगी प्रताप सिंग को वापस यहां पर इन्वाइट किया गया और इनी प्रताप सिंग के द्वारा मिवार से मारवार आमंत्रित किया गया था किसको स्वामी दयानन को स्वामी दयानन सरस्वती जब आपके मारवार वाले खशित्र में तब एक दिन इन्होंने देखा ये दृष्षे कि महरजा स्विम इस नन्नी जान की पालकी को उठाए हुए हैं तो स्वामी दयानन सरस्वतीन से नाराज होगे और इनको एक पत्र लिखा इसी का बदला लेने के लिए ननी जान के द्वारा दूद में आपके पिसावाकाच मिला दिया गया जिसके कारण स्वामी दयानन सरस्वती का क्या हो जाता है देहान्त हो जाता है इनका स्वर्गवा इलाज संबव ना हो पाया, तब इनको अजमेर ट्रांसपर किया गया, लेकिन विबत्स ना सके, इनका स्वर्गवास हो जाता है, और मैंने साथ ही साथ आज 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 आपको ये भी बताया, कि अजमेर में ही महरसी धानन दियुनिश्टी आपका यहां पर संचालित किया जात और जब भी कवी यहां पर आपसे एक्जाम में इस संधर में कोई भी क्यूशन पूछा जाएगा, तो अमीद रखता हूँ, आप लोग इसे बिलकुल ठीक करने वाले हैं, ओकी गाइस तो अगली मुलाकात कल एक नए विशेश टोपिक के साथ होने वाली है, रोज स्याम प इसी जोश के साथ पुना होने वाली है, तब तक के लिए बाई बाई, टेक कियर, थैंक्यू सो मच